Hello friends, Gyan partner channel में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं central government में मिलने वाला leave travel concession rule के बारे में, जिसे शॉर्ट में ltc भी कहते हैं। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि ltc परिवार के कौन-कौन से सदस्य को मिलता है, कम से कम कितने दिन की सेवा होनी चाहिए, मतलब आपका डेट ऑफ ज्वाइनिंग के कितने दिनों के बाद से आप ltc के लिए इंटाइटल हो जाते हैं, किस-किस छुट्टी के साथ इसे लिया जा सकता है, ltc के साथ छुट्टी नकदीकरण कैसे किया जाता है, मतलब leave encashment. LTC के साथ leave encashment भी मिलता है, कैसे मिलता है, क्या होता है, सब हम चर्चा करेंगे इसमें। आवेदन करते समय किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए ताकि हमारा जो भी क्लेम है वो रिजेक्ट ना हो और आसानी से हमारा रिम्बर्स हो जाए। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि ltc में परिवार के अंतर्गत कौन-कौन से सदस्य आते हैं। पहला है गवर्नमेंट सर्वेंट की वाइफ या हस्बैंड, मतलब जैसा भी केस हो, अगर गवर्नमेंट सर्वेंट लेडी है तो उनके हस्बैंड, अगर वो जेंट्स है तो उनकी वाइफ ltc के लिए इंटाइटल होंगे। और दो सर्वाइविंग अनमैरिड चिल्ड्रेन, मतलब दो चिल्ड्रेन भी ltc के लिए इंटाइटल होंगे। कब तक? जब तक कि उनकी शादी नहीं हो जाती और जब तक वो गवर्नमेंट सर्वेंट पर डिपेंडेंट रहते हैं। मतलब दोनों कंडीशन होना चाहिए। अगर पहले डिपेंडेंसी खत्म हो जाती है, जॉब पकड़ लेते हैं तो entitlement खत्म हो जाएगा, या शादी हो जाती है उनकी तो ये मान लिया जाता है कि उनका डिपेंडेंसी खत्म हो चुका है, मतलब ltc के लिए इंटाइटल नहीं रहेंगे शादी होने के बाद। लेकिन डाउटर के केस में ऐसा होता है कि शादी होने के बाद भी अगर वो डाइवोर्स उनको मिल जाता है किसी भी कारण से, अगर तलाकशुदा हो गए है और वो अपने पति से सेपरेट हो चुके हैं लीगली और गवर्नमेंट सर्वेंट के ऊपर डिपेंडेंट है, तो वो ltc के लिए इंटाइटल है। मतलब अगर लड़का है, लड़का लड़की तो ऐसे अनमैरिड में मिलेगा ही, अगर लड़की की शादी होने के बाद अगर वो अपने हस्बैंड से सेपरेट हो गई है, वो जॉब वॉब नहीं करती है, गवर्नमेंट सर्वेंट के ऊपर डिपेंडेंट है, तो वो भी फैमिली के गिनती में आएगी और ltc के लिए इंटाइटल होगी। पेरेंट्स या स्टेप पेरेंट्स जो गवर्नमेंट सर्वेंट, सर्वेंट के ऊपर डिपेंडेंट है, मतलब पेरेंट्स कुछ भी हो सकते हैं, अपने पेरेंट्स या स्टेप पेरेंट्स, दोनों भी ltc के लिए इंटाइटल होंगे, डिपेंडेंट होना चाहिए गवर्नमेंट सर्वेंट के ऊपर। ब्रदर सिस्टर का अगर केस है तो अगर गवर्नमेंट सर्वेंट का कोई भी ब्रदर या सिस्टर माइनर है और अनमैरिड है तो वो ltc के लिए इंटाइटल होगा। लेकिन ब-, बहन के केस में यहाँ पर भी आता है कि अगर बहन है और मैरिड होने के बाद अगर वो डाइवोर्स मिल गया है या अपने पति से अलग हो गई है तो वो भी ltc के लिए इंटाइटल होगी। मतलब ब्रदर और सिस्टर में क्या कंडीशन है कि माइनर होना चाहिए, अनमैरिड होना चाहिए। और लड़की के केस में अगर बहन है तो शादी होने के बाद अगर तलाक ले ली है और गवर्नमेंट सर्वेंट के ऊपर डिपेंडेंट है। यहाँ पे एक केस और आता है कि गवर्नमेंट सर्वेंट के फादर मदर भी गवर्नमेंट सर्वेंट के ऊपर डिपेंडेंट होना चाहिए। अगर उनके फादर मदर डिपेंडेंट नहीं है, उनको पेंशन मिलता है या वो कमाते हैं, तो जो गवर्नमेंट सर्वेंट की जो बहन होगी वो अपने माता पिता पर डिपेंडेंट हो जाएगी, तब गवर्नमेंट सर्वेंट के ऊपर वो डिपेंडेंट नहीं रहेगी। लेकिन कोई भी गवर्नमेंट सर्वेंट है, उसके माता पिता खुद इसके ऊपर डिपेंडेंट है, तो उसकी बहन भी अगर शादी होने के बाद डाइवोर्स हो जाता है तो ऑटोमेटिकली उनको गवर्नमेंट सर्वेंट का ही डिपेंडेंट माना जाता है। इसमें एक याद रखने वाली बात और है कि गवर्नमेंट सर्वेंट, गवर्नमेंट सर्वेंट की जो बहन होगी, डाइवोर्स जो बहन होगी, उसके बच्चे कभी भी डिपेंडेंट में नहीं आएंगे। उसके बच्चे हमेशा अपनी माँ पे डिपेंडेंट रहेंगे और वो ltc के लिए इंटाइटल नहीं होंगे। मतलब अनमैरिड ब्रदर, अनमैरिड सिस्टर या मैरिड होने के बाद अगर डाइवोर्स हो गया तो वैसी सिस्टर गवर्नमेंट सर्वेंट के डिपेंडेंट में अगर है तो वो फैमिली के गिनती में आएगी। अब सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि मिनिमम सर्विस क्या है। आपका जो डेट ऑफ अपॉइंटमेंट है उसके कितने दिनों के बाद आप ltc के लिए इंटाइटल हो जाते हैं। तो सबसे पहला कंडीशन ltc के लिए कि आप जिस दिन ज्वाइन करते हैं किसी central government को, तो उस डेट से जब आपका एक साल हो जाता है डेट ऑफ ज्वाइनिंग से, तभी आप ltc के लिए इंटाइटल हैं। मतलब अगर आप पाँच दिसंबर को ज्वाइन किए हैं तो नेक्स्ट जो पाँच दिसंबर है उस दिन से आप जर्नी स्टार्ट कर सकते हैं ltc के लिए। इसमें एक सबसे बड़ा कंडीशन है कि ltc का मतलब ये leave travel concession, इसमें लीव जुड़ा हुआ है। तो मतलब जब भी आप ltc लेंगे तो आपको लीव लेना ज़रूरी है, किसी भी तरह का छुट्टी आपको लेना ज़रूरी है। अगर कोई गजिस्टेड हॉलीडे है और सैटरडे संडे जैसे छुट्टी रहता है तो उस पीरियड में ही अगर आप मिला के लेना चाहते हैं ltc तो आपको नहीं मिलेगा। आपको एक ना एक कोई भी लीव लगाना आपको ज़रूरी है। अब कौन सा लीव आप लगाएंगे, तो कोई भी regular leave, casual leave, special casual leave आप लगा के ltc ले सकते हैं। इसमें एक ज़रूरी बात है कि पहले रूल था कि जो Child Care leave होता है उसके साथ आप ltc नहीं ले सकते हैं, लेकिन नए रूल के तहत आप Child Care leave के साथ भी ltc ले सकते हैं। ltc आपको कहाँ कहाँ जाने के लिए मिलता है? होम टाउन और एनी प्लेस इन इंडिया। अब ये होम टाउन और एनी प्लेस इन इंडिया क्या होता है और कब कब ये दोनों मिलता है, उस पर हम आगे चर्चा कर रहे हैं। सबसे पहला है होम टाउन। होम टाउन हम किसे कहेंगे? तो जब भी हम जॉब ज्वाइन करते हैं, किसी भी central government को ज्वाइन करते हैं, तो आपको एक डिक्लेरेशन फॉर्म भराया जाता है जिसमें आपका होम टाउन डिक्लेयर करना होता है। तो आप उस वक्त जो भी आप होम टाउन अपना डिक्लेयर करेंगे कि हमारा घर यहाँ पे है, उसी को आपको मान लिया जाएगा। उस समय आपके ऊपर कोई भी क्वेरी नहीं आएगा, कोई आपको पूछेगा नहीं कि आप इसे होम टाउन क्यों चूज़ कर रहे हैं। मतलब फर्स्ट डेट ऑफ ज्वाइनिंग को आप जो भी डिक्लेयर करेंगे वही आपका होम टाउन होगा। इसमें एक रूल है कि पूरी सर्विस में आप एक बार होम टाउन को चेंज कर सकते हैं नियमानुसार।
दूसरा है any place in India. Any place in India का मतलब है इंडिया में कहीं भी, वो इंडिया का मेन लैंड हो या फिर ओवरसीज हो, मतलब समुद्र के रास्ते से भी जैसे हम लोग जाते हैं अंडमान निकोबार जाते हैं तो वो भी इंडिया के अंतर्गत ही आता है, तो उसे एनी प्लेस इन इंडिया बोलते हैं। अब होम टाउन कब हमें मिलता है ltc में और एनी प्लेस इन इंडिया कब मिलता है ltc में, ये आगे हम लोग समझते हैं। इसमें दो कंडीशन आता है, एक तो फ्रेश रिक्रूटमेंट, जब किसी की नई बहाली आती है उसके लिए उसके आठ सालों तक, शुरुआत के आठ सालों तक उसका रूल अलग है मिलने का और आठ सालों के बाद अलग है। तो सबसे पहले हम लोग शुरुआत करते हैं फ्रेश रिक्रूट से ही। जब भी हम जॉब ज्वाइन करते हैं तो सबसे पहले मैंने बताया आपको कि एक साल बाद आपको मिलना स्टार्ट होगा और वहाँ से फिर आठ सालों तक आपको ltc हर साल मिलेगा, प्रत्येक साल मिलेगा। पहला तीन साल आपको होम टाउन के लिए मिलेगा, फिर चौथे साल में आप ऑल इंडिया में कहीं भी जा सकते हैं। उसके बाद फिर तीन साल तक आपको होम टाउन मिलेगा और फिर चौथे साल में आप ऑल इंडिया में कहीं भी जा सकते हैं। तो ये चार चार साल का दो ब्लॉक, मतलब आठ साल तक आपको प्रत्येक साल मिलेगा। उसके बाद क्या होगा, पहले तो आप समझ लिए कि जब नई आप ज्वाइनिंग होगी तो एक साल तक तो कुछ नहीं मिलेगा, एक साल के बाद लगातार आठ साल तक आपको प्रत्येक वर्ष मिलेगा। ये कैसे मिलेगा मैं आगे आपको एग्जाम्पल के थ्रू भी आपको बताया हूँ। आठ साल के बाद क्या होगा, आठ साल तक कैसे कैसे मिलेगा आगे हम एग्जाम्पल से पूरे डिटेल में समझेंगे। लेकिन आठ साल के बाद फिर क्या होता है, आठ साल के बाद block year में चेंज हो जाता है, मतलब दो साल में एक बार मिलता है। और ये जो block year है वो सबका अलग अलग नहीं होता है, सबका सेम है। जैसे अभी block year अट्ठारह इक्कीस चल रहा है, उसके बाद बाईस पच्चीस चलेगा, मतलब चार चार साल का block year होता है। उसमें दो दो साल के दो ब्लॉक होते हैं। जैसे अट्ठारह से इक्कीस चार साल का जो ब्लॉक चल रहा है उसमें फर्स्ट ब्लॉक है अट्ठारह उन्नीस, सेकंड ब्लॉक है बीस इक्कीस। फिर बाईस से पच्चीस का जो चार साल का ब्लॉक होगा उसमें फर्स्ट ब्लॉक है बाईस तेईस, सेकंड ब्लॉक होगा चौबीस पच्चीस। तो ये जो फर्स्ट ब्लॉक है और सेकंड ब्लॉक है, इसमें से कोई भी आप एक होम टाउन ले सकते हैं और एक ऑल इंडिया ले सकते हैं। जैसे अट्ठारह उन्नीस में आप होम टाउन ले लिए तो बीस इक्कीस में आप ऑल इंडिया ले सकते हैं, या अगर, अगर अट्ठारह उन्नीस में आपने ऑल इंडिया ले लिया तो बीस इक्कीस में आप होम टाउन ले सकते हैं। इसमें एक चीज़ और मैं बता दूं कि ऐसा नहीं कि ऑल इंडिया में कह रहा हूं तो ऑल इंडिया में कहीं दूसरे जगह ही जाना है। ऑल इंडिया के तहत आप अपने घर भी जा सकते हैं, क्योंकि आपका जो घर है वो भी इंडिया के अंदर ही आएगा, तो आप ऑल इंडिया में भी होम टाउन ले सकते हैं, मतलब दोनों ब्लॉक में आप होम टाउन जा सकते हैं। लेकिन अगर ऑल इंडिया जाना है तो चार साल के जो दो ब्लॉक है वो दोनों ब्लॉक में आपको एक बार मिलेगा। सीधा से बात है कि आठ शुरुआत से जो हम लोग जब ज्वाइन करते हैं तो आठ सालों तक प्रत्येक साल मिलता है, उसके बाद दो साल में आपको एक बार मिलता है।
एक चीज़ इसमें और समझना है, ग्रेस टाइम भी मिलता है आठ साल के बाद। आठ साल तक आपको कोई ग्रेस टाइम नहीं मिलता है। आपने एक साल में अगर ltc नहीं लिया तो आपका लैप्स हो जाएगा। 2020 में आपने ltc नहीं लिया तो 2020 का लैप्स हो गया, 21 में फिर आप ले रहे हैं तो 21 का ही कटेगा। लेकिन आठ साल के बाद ऐसा नहीं होता है। अट्ठारह उन्नीस में अगर आपने ltc नहीं लिया है तो उसको 2020 तक आप ले सकते हैं और बीस इक्कीस वाला भी बीस में ले सकते हैं। मतलब एक साल आप एक्सटेंड कर सकते हैं, अट्ठारह उन्नीस वाला बीस में ले सकते हैं, बीस इक्कीस वाला बाईस में ले सकते हैं। तो इस कंडीशन में कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि एक ही साल आप दो बार भी ltc ले सकते हैं। जैसे अट्ठारह उन्नीस वाला आपने बीस में लिया और फिर बीस इक्कीस वाला भी आप बीस में लिया, तो आ, ऐसा भी आप कर सकते हैं। अब आइए हम लोग समझते हैं एग्जाम्पल के थ्रू कि जो न्यू रिक्रूटमेंट होता है, जो नए ज्वाइन करते हैं, उनको आठ साल तक कैसे रेगुलर मिलता है, उसके बाद क्या होता है। एग्जाम्पल के थ्रू ही इसे हम अच्छे से समझ सकते हैं। अब देखिए, मैंने पहला एग्जाम्पल लिया है, इसमें डेट ऑफ अपॉइंटमेंट हमने चूज किया सत्ताईस सितंबर 2012। कोई भी गवर्नमेंट सर्वेंट ज्वाइन करता है अगर 27 सितंबर 12 को, तो वो 27 सितंबर 2013 से ltc के लिए इंटाइटल होगा। मतलब 26 सितंबर 2013 तक उसका एक साल हो रहा है, उस पीरियड में वो ltc के लिए इंटाइटल नहीं है। उसके बाद जब 27 सितंबर 2013 हो जाएगा, उसमें देखिए अपने पहला कॉलम में लिखा है मैंने 27 सितंबर 2013 से 31 दिसंबर 2013, एक साल मतलब एक कैलेंडर ईयर से चलता है, तो 26 सितंबर तक तो वो इंटाइटल ही नहीं है। 27 सितंबर 13 से 31 दिसंबर 2013 के बीच में वो होम टाउन ले सकता है फर्स्ट। पहला ltc उसका 2013 में लेगा कब? 27 सितंबर 13 से 31 दिसंबर 13 के बीच में, जो पहला होम टाउन होगा। उसके बाद 2014 में कभी भी 1 जनवरी से लेकर 31 दिसंबर 2014 तक कभी भी वो दूसरा ltc ले सकता है जो होम टाउन होगा। फिर तीसरा ltc वैसे 2015 में ले सकता है जो होम टाउन होगा, और चौथे साल में 2016 में वो एनी प्लेस इन इंडिया लेगा। उसके बाद
सत्रह, अठारह, उन्नीस होम टाउन, फिर बीस जो चौथा साल है वो एनी प्लेस इन इंडिया। अब 2021 में इसे नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा?
मिलेगा क्योंकि मैंने आपको बताया था कि block year 2021, block year 18 से 21 चल रहा है। अब 18 से 21 में सिर्फ आपका एक साल बच रहा है 21, तो आपको ltc यहाँ पे नहीं मिलेगा। आपका जो नेक्स्ट block year चलेगा 22, 23, 24, 25, उसमें से आपका जो block year वाला में जो पुराने रिक्रूटमेंट का जो रूल मैंने बताया उसके हिसाब से आपको मिलेगा। इसको समझने के लिए आप दूसरा एग्जाम्पल समझ सकते हैं। मतलब जब आठ साल खत्म होगा, फिर जो block year आपका जो फिक्स है वो सबका अलग अलग नहीं होता है। उस फिक्स block year में आपका दो साल अगर पकड़ाता है तभी आप ltc के लिए इंटाइटल होंगे। तो सिर्फ एक साल 2021 बच रहा है तो आप इंटाइटल नहीं है, क्योंकि ब्लॉक बन रहा है बीस इक्कीस में, जिसमें आप बीस एक बार ले चुके हैं तो इक्कीस में आपको ltc नहीं मिलेगा। लेकिन अगला एग्जाम्पल मैंने लिया है कि कोई भी अगर गवर्नमेंट सर्वेंट सत्ताईस सितंबर 2013 को ज्वाइन किया, एक साल बाद, मैंने सिर्फ उसको एक साल बाद कर दिया, उसमें एक साल नील मिल रहा था। अब इस, इस कंडीशन में क्या होगा, वो 27 सितंबर 2014 से 31 दिसंबर 2014 के बीच में उसको पहला ltc मिलेगा, फिर 2015 में दूसरा, 2016 में तीसरा, 2017 में चौथा एनी प्लेस इन इंडिया, फिर 18 19 20 होम टाउन और 21 में उसे एनी प्लेस इन इंडिया। उसके बाद उसका 22-23 का जो ब्लॉक ईयर है वो उसे पकड़ा जा रहा है, तो 22-23 में फिर उसको न्यू ltc ब्लॉक में वो चला जाएगा। मतलब या तो होम टाउन लो या L, any place in India लो। अगर पहले वो मैं पहले ही समझा चुका हूँ कि 4 साल के ब्लॉक में 2 ब्लॉक होते हैं, जिसमें किसी भी एक ब्लॉक को आप होम टाउन और किसी भी दूसरे ब्लॉक को आप ऑल इंडिया ले सकते हैं। इसमें एक सवाल ऐसा भी आता है, किसी ने मुझे पूछा कि अगर कोई 31 दिसंबर को ज्वाइन करता है तो उसका ltc entitlement क्या होगा। अब इसे भी मैं एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझा देता हूँ। जैसे कोई
कोई ज्वाइन करता है अगर 31 दिसंबर 2013, तब क्या होगा? तो 30 दिसंबर 2014 तक तो वो इंटाइटल ही नहीं होगा,
क्योंकि तब तक उसका एक साल हुआ नहीं रहता है। 30 दिसंबर 2014 तक के बाद 31 दिसंबर 2014 को वो इंटाइटल होगा। तो 31 दिसंबर 2014 को वो जर्नी स्टार्ट करके पहला ltc ले सकता है। अगर 31 दिसंबर 2014 को वो जर्नी स्टार्ट नहीं करता है तो एक ltc उसका वहाँ पे लैप्स हो जाएगा। फिर 2015 में वो जो लेगा उसका वो सेकेंड ltc होगा, मतलब एक उसका लैप्स हो गया। फिर बाकी सब तो सेम है, सिर्फ यही समझना है आपको कि 31 दिसंबर को अगर ज्वाइन करता है तो 31 दिसंबर को ही उसको जर्नी स्टार्ट करना पड़ेगा फर्स्ट ltc लेने के लिए, नहीं तो उसका एक ltc लैप्स हो जाएगा। अब इसमें एक चीज़ समझने वाली बात है कि नॉट एडमिसेबल टू, किसे नहीं मिलता है, कौन से central government employee को ltc नहीं मिलता है। सबसे पहले है कोई भी गवर्नमेंट सर्वेंट जिसकी पति या पत्नी रेलवे में एम्प्लॉई है या नेशनल एयरलाइंस में अगर वो काम करते हैं तो उन्हें नहीं मिलेगा। जैसे आप अगर central government में कहीं जॉब पे है और आपकी वाइफ या तो रेलवे में जॉब करती है या नेशनल एयरलाइंस में करती है तो आपको ltc नहीं मिलेगा। अगर आपकी वाइफ central government में है किसी दूसरे डिपार्टमेंट में और आप अगर कहीं भी रेलवे में या नेशनल एयरलाइंस में जॉब करते हैं तो आपकी वाइफ को भी ltc नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा, इसके पीछे रीज़न है कि जो रेलवे है और नेशनल एयरलाइंस है वो ltc के फैसिलिटी से भी बहुत ज़्यादा फैसिलिटी वो देती है, इसलिए उनको ltc की ज़रूरत ही नहीं है। सेकंड है a government servant under suspension, जो भी गवर्नमेंट सर्वेंट सस्पेंड रहेंगे उन्हें भी ltc नहीं मिलेगा, लेकिन उनके फैमिली को मिलेगा।
सिर्फ सस्पेंडेड गवर्नमेंट सर्वेंट को नहीं मिलेगा, उनके फैमिली इंटाइटल रहेंगे। अब बात आती है ईएल इनकैशमेंट की, नकदीकरण जिसके बारे में मैंने शुरू में बात की, छुट्टी नकदीकरण, ये होता क्या है? तो सबसे पहले मैं बता दूं कि ये होता क्या है। अर्न लीव, छुट्टी, अर्जित छुट्टी के बदले में पैसा गवर्नमेंट आपको देती है, छुट्टी के बदले में पैसा देती है, उसे ही इनकैशमेंट बोलते हैं, EL encashment, earn leave encashment. तो ये कब मिलता है और कैसे मिलता है? ltc के साथ आप 10 दिन की छुट्टी इनकैश करा सकते हैं। आप ltc में जा रहे हैं तो आप साथ में एक एप्लीकेशन दे दीजिए कि मुझे ईएल इनकैशमेंट भी चाहिए, तो आपकी 10 छुट्टी कट जाएगी और 10 छुट्टी के बदले आपको पैसा मिलेगा। तो 10 छुट्टी के बदले आपको कितना पैसा मिलेगा? तो जितना आपका बेसिक रहेगा, बेसिक प्लस डीए, उसी के रेट से आपको 10 दिन का मिलेगा। आप अगर अपना कैलकुलेट करना चाहते हैं तो आपका बेसिक और उसमें डीए पूरे महीने का जोड़ दीजिए, उसको 30 से डिवाइड करके 10 से मल्टीप्लाई कर दीजिए या उसको 3 से डिवाइड कर दीजिए, तो आपका आ जाएगा 10 दिन का आपका कितना बनता है, तो उतना पैसा आपको मिलेगा ltc के साथ में। इसमें एक कंडीशन ये है कि पूरे सर्विस के दौरान में आप 6 बार ही लीव इनकैशमेंट करवा सकते हैं, 60 दिन का। 10 बार एक बार में मिलता है, तो 6 बार आप अगर ले लेते हैं ltc के साथ इनकैशमेंट, उसके बाद आपको नहीं मिलेगा। इसमें ईएल इनकैशमेंट लेने का एक और रूल है कि जब भी आप अपने ईएल को इनकैश कराएंगे, अपने लीव को इनकैश कराएंगे, तो 10 दिन की छुट्टी जो आप ले रहे हैं उसके बाद कम से कम 30 दिन की छुट्टी बचना चाहिए। मतलब अगर टोटल आपके पास छुट्टी 40 जमा है, ईएल आपके 40 जमा है, तभी आपको ईएल इनकैशमेंट मिलेगा, नहीं तो अगर 40 से कम है तो आपको ईएल इनकैशमेंट की फैसिलिटी नहीं मिलेगी। अब ltc की बात आती है तो एक में इसमें बहुत ज़रूरी चीज़ है, to visit N E R A and N and J and K. मतलब अगर हम नॉर्थ ईस्टर्न रीजन जाते हैं, अंडमान निकोबार जाते हैं और जम्मू कश्मीर जाते हैं, तो इसके लिए कुछ स्पेशल छूट गवर्नमेंट दे रखा है। वहाँ के जो पर्यटन है उसको बढ़ावा देने के लिए ltc में कुछ एक्स्ट्रा छूट गवर्नमेंट ने दे रखा है, जिसको जानना बहुत ही ज़रूरी है। जो भी गवर्नमेंट सर्वेंट अपना होम टाउन जाना चाहते हैं या होम टाउन के एलिजिबल हैं, तो होम टाउन को कन्वर्ट करा के वो ये प्लेस में जा सकते हैं। या तो नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में कहीं भी, अंडमान निकोबार में कहीं, अंडमान निकोबार या तो जाएं या जम्मू कश्मीर में कहीं भी, ये तीन जगह वो होम टाउन के बदले भी जा सकते हैं। लेकिन जो फ्रेश रिक्रूटमेंट है वो जैसे पहला तीन साल उनको होम टाउन मिलता है, तो वो तीन साल के बदले किसी भी एक साल को वो कन्वर्ट करा के ये जगह पे जा सकते हैं। जो पुराने हैं तो चार चार साल का जो ब्लॉक होता है उसमें एक, दो साल में तो ऑल इंडिया में कहीं भी जाना ही है तो आप ये जगह भी जा सकते हैं, बाकी होम टाउन को कन्वर्ट करा के भी आप यहाँ पे जा सकते हैं। एक चीज़ इसमें ध्यान देना है कि कोई भी गवर्नमेंट सर्वेंट है जिसका होम टाउन उसी हेडक्वार्टर में है, मतलब जिस सिटी में आप जॉब कर रहे हैं आपका होम टाउन भी वहाँ पे है, तो आपको तो सबसे पहले होम टाउन ltc नहीं मिलेगा क्योंकि आपका होम टाउन वहीं पे है, तो आप ltc में जाएंगे कहाँ। तो अगर आप होम टाउन ltc के लिए इंटाइटल नहीं है तो आप उसको कन्वर्ट करा के, कन्वर्जन भी करा के north east region, Andaman Nicobar और जम्मू कश्मीर नहीं जा सकते हैं। जो भी गवर्नमेंट सर्वेंट अगर एयर से जाने के लिए इंटाइटल है, हवाई जहाज़ से जाने के लिए इंटाइटल है, तो अपने इंटाइटल क्लास में वो जा सकते हैं। और अगर जो इंटाइटल नहीं है वो भी ये तीनों प्लेस पे एरोप्लेन से जा सकते हैं। लेकिन ये कब एरोप्लेन से आप कब जा सकते हैं ltc में? जब आप कन्वर्ट करा के north east region, Andaman Nicobar और जम्मू कश्मीर जा रहे हैं, तभी आप नहीं इंटाइटल होते हुए भी प्लेन से आप जा सकते हैं। जो इंटाइटल है वो तो प्लेन से जा ही सकते हैं ये तीनों जगह पे, लेकिन जो नहीं इंटाइटल है तो वहाँ के पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए छूट दिया गया है कि जो नहीं इंटाइटल है वो भी बाई प्लेन जा सकते हैं। अब आपको जाना है अंडमान निकोबार तो तो प्लेन से ही जाना पड़ेगा, इसलिए उन्होंने छूट दे रखा है। जम्मू कश्मीर भी, नॉर्थ ईस्ट रीजन भी आप बाई प्लेन जा सकते हैं, लेकिन इसका एक रूल है कि आपको कहाँ से प्लेन पकड़ना है। तो आइए हम लोग समझते हैं। अगर आपको नॉर्थ ईस्ट रीजन जाना है, नॉर्थ ईस्ट रीजन में गुवाहाटी जाना है या कहीं भी जाना है, तो आपको कोलकाता से ही प्लेन पकड़ना पड़ेगा। मतलब आपका जो हेडक्वार्टर है, आप जो जॉब कर रहे हैं ऑल इंडिया में किसी भी सिटी में रह रहे हैं, आपको नॉर्थ ईस्ट रीजन जाना है तो वहाँ तक, कोलकाता तक, अगर आप इंटाइटल नहीं है तो, अगर आप इंटाइटल है तो आप कहीं से प्लेन पकड़ के कहीं भी जा सकते हैं, लेकिन अगर प्लेन के लिए आप इंटाइटल नहीं है तो आपको कोलकाता तक बाई ट्रेन या अपने इंटाइटल क्लास में कोलकाता तक जाना है। कोलकाता से नॉर्थ ईस्ट रीजन में कहीं भी आप प्लेन से जा सकते हैं, आपका जो बिल है वो रिम्बर्स होगा। अगर आपको पोर्ट ब्लेयर जाना है, मतलब अंडमान निकोबार जाना है, तो आप अपने प्लेस ऑफ posting से कोलकाता, चेन्नई या विशाखापट्टनम तक इंटाइटल क्लास में जाना है, वहाँ से प्लेन पकड़ के आप पोर्ट ब्लेयर जा सकते हैं, अंडमान निकोबार जा सकते हैं। अगर आपको जम्मू कश्मीर जाना है तो आप अपने प्लेस ऑफ posting से दिल्ली या अमृतसर तक बाई ट्रेन ही जाना है, अपने इंटाइटल क्लास में ही जाना है, वहाँ से प्लेन पकड़ के आप जम्मू कश्मीर जा सकते हैं। ltc आपको लेना है तो उसके लिए आप एडवांस भी ले सकते हैं। अब एडवांस लेने में क्या-क्या टर्म एंड कंडीशन है वो मैं थोड़ा आगे बता देता हूँ। सबसे पहला है कि आपको अपने जर्नी का एक प्लान बनाना है कि आपको जर्नी में कितना खर्च होने वाला है, टिकट कितना लगेगा। ltc में सिर्फ टिकट का ही फेयर मिलता है, बाकी खाने पीने का, रहने का ये सब नहीं मिलता है। तो आपका इंटरटल क्लास में रेलवे या एयरलाइन जो भी है सिर्फ उसी का पैसा मिलता है। तो जितने का टिकट है उसके 90% तक आप एडवांस ले सकते हैं।
ltc में एक रूल है कि अगर आपकी फैमिली ltc में घर जा रही है, होम टाउन जा रही है, तो छः महीने के अंदर ही उन्हें वापस आना रहता है, तभी आने और जाने दोनों का मिलता है। अगर छः महीने के अंदर वो वापस फैमिली नहीं आते हैं तो सिर्फ जाने का ही मिलेगा। लेकिन अगर आप फैमिली का एडवांस लेते हैं तो उनको नब्बे दिन में ही आना रहता है। अगर नब्बे दिन में उनको नहीं आना है तो सिर्फ जाने का आप एडवांस ले सकते हैं। एडवांस कितने दिन पहले आप ले सकते हैं? तो अगर आपको ट्रेन से जर्नी करना है तो डेट ऑफ जर्नी के 125 दिन पहले आप एडवांस के लिए इंटाइटल हो जाते हैं। और अगर आपको बाई एयर, सी या बाई रोड जाना है तो 65 डेज पहले आप एडवांस ले सकते हैं। लेकिन अगर आप एडवांस लिए हैं तो 10 दिन के अंदर आपको ऑफिस में टिकट प्रोड्यूस करना होगा, ताकि ये पता चले कि आपने जो पैसा एडवांस लिया है उसका यूटिलाइज्ड आपने ltc के टिकट के लिए ही किया है, दूसरे काम के लिए उसको यूटिलाइज नहीं किया है। एक चीज़ में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आता है ltc फॉर स्कॉट, जो बहुत लोग नहीं जानते हैं, ये हैंडीकैप एम्प्लॉई को मिलता है। जो भी एम्प्लॉई है वो अगर हैंडीकैप है तो उनके लिए एक साथ में किसी दूसरे आदमी को ले जाने के लिए भी ltc मिलता है, लेकिन इसके भी कुछ कंडीशन है। उनका फिजिकल डिसेबिलिटी ऐसा होना चाहिए कि उनको एक आदमी की ज़रूरत है। वो ltc में जब जा रहे हैं तो उनके कोई फैमिली का एडल्ट मेंबर साथ में अगर जा रहे हैं तो स्कॉट की ज़रूरत नहीं है, तब उन्हें स्कॉट नहीं मिलेगा। उनके फैमिली के अगर कोई भी मेंबर एडल्ट फैमिली का मेंबर नहीं जा रहा है तो ही स्कॉट के लिए मिलेगा। अब जो हैंडीकैप एम्प्लॉई है उसको स्कॉट की ज़रूरत है या नहीं है, यह head of the office decide करेगा। अगर हेड ऑफ द ऑफिस जो डिसाइड करते हैं वही फुल एंड फाइनल है। और स्कॉट को अगर ले जाना है अपने साथ ltc में तो प्रायर अप्रूवल होना बहुत ही ज़रूरी है। ऐसा नहीं कि आपने पहले ही अप्रूवल नहीं लिया और आप आके लाके बिल लगा दिए दो लोगों का, तो नहीं होगा। प्रायर अप्रूवल होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको रेलवे इसके लिए कोई Concession देती है तो वो Concession का जो टिकट है वही आपका रिम्बर्स होगा। इसमें बहुत सारे ऐसे साइलेंट पॉइंट है जिसको जानना बहुत ही ज़रूरी है, ताकि आप जब भी क्लेम करें या आप बिल लगाएं तो आपको कोई भी उसमें परेशानी ना हो। तो आइए हम लोग साइलेंट पॉइंट को जानते हैं, ताकि बिल को लगाते वक्त हम लोग को कौन-कौन से बातों को ध्यान में रखना चाहिए। जब भी हम ऑल इंडिया ltc लेते हैं तो सबसे पहले जाने से पहले ही हमें प्लेस ऑफ विजिट बताना रहता है कि हम कौन से प्लेस में जा रहे हैं। आप सिर्फ आउटवर्ड जर्नी का भी क्लेम कर सकते हैं अपने फैमिली के लिए किस कंडीशन में, सिर्फ जाने जाने का।
कोई डिपेंडेंट सन है, अगर आप यहाँ से होम टाउन जा रहे हैं, आप अपने डिपेंडेंट सन को घर लेके गए, वहाँ पे उसकी जॉब लग गई, वो अब डिपेंडेंट नहीं रहा। या कोई डॉटर को आप ले जा रहे हैं, होम टाउन गए, वहाँ पे उसकी शादी हो गई, तो भी वो ltc के लिए इंटाइटल नहीं रहा। तो ऐसे कंडीशन में सिर्फ जाने का भी मिलता है, सिर्फ आउटवर्ड जर्नी के लिए मिलता है, और सिर्फ आने आने का भी मिलता है। किस कंडीशन में सिर्फ आने का मिलता है? कोई न्यूली मैरिड वाइफ है, अगर कोई आप होम टाउन जाते हैं, आप कुंवारे हैं, वहाँ गए, आपने शादी कर लिया, तो अब आपकी वाइफ भी वहाँ पे आपकी डिपेंडेंट हो गई या फैमिली मेम्बर में आ गई, तो सिर्फ आते वक्त ही वो आपके साथ है, तो सिर्फ आने आने के आपकी वाइफ को मिलेगा। कभी-कभी ऐसा होता है कि आप यहाँ से जा रहे हैं अपनी वाइफ के साथ, घर में गए, वहीं पे आपको बेटा हुआ, तो आते वक्त वो एक फैमिली मेम्बर बढ़ गया है, तो उसका सिर्फ आने का भी आपको मिल जाएगा ltc. तो सिर्फ जाने का भी कंडीशन है और सिर्फ आने का भी कंडीशन है। और नए रूल के तहत अगर आप लिख के भी देते हैं अपने फैमिली मेम्बर से किसी के लिए के लिए कि हमारा जो ये फैमिली मेम्बर है छः महीने के बाद आने वाला है, तो सिर्फ इसका मैं जाने का ही क्लेम करूँगा, तो सिर्फ जाने का भी आपको ltc मिल जाएगा। इस कंडीशन में भी आपको सिर्फ जाने का या सिर्फ आने का आप ले सकते हैं। बिल आपको कितने दिन के अंदर सबमिट करना है? अगर आपने एडवांस नहीं लिया है तो जब जर्नी आपकी कंप्लीट हो जाती है उस डेट से तीन महीने के अंदर आपको बिल सबमिट कर देना है। अगर आपने एडवांस लिया है तो एक महीने के अंदर ही आपको बिल सबमिट कर देना है, नहीं तो आपका जो क्लेम है वो रद्द हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, वो पास नहीं होगा, रिम्बर्स नहीं होगा। हस्बैंड और वाइफ के लिए डिपेंडेंसी कोई वर्ड नहीं है। अगर आप हस्बैंड वाइफ दोनों जॉब करते हैं तो भी ltc के लिए इंटाइटल है, मगर आप अगर जॉब कर रहे हैं, आप जेंट्स है, तो आपकी वाइफ का फैमिली इनकम, आपकी वाइफ का इनकम कितना है उससे कोई मतलब नहीं है, आपकी वाइफ हमेशा ltc के लिए इंटाइटल रहेगी। अगर कोई लेडी जॉब करती है तो उसका हस्बैंड भी कितना भी कमाता हो वो ltc के लिए इंटाइटल होगा, मतलब उसमें डिपेंडेंसी जैसा कोई शब्द नहीं है। एक जुलाई 2017 से प्रीमियम ट्रेन्स, प्रीमियम तत्काल ट्रेन्स, सुविधा ट्रेन्स को भी रिम्बर्सेबल कर दिया है, मतलब उसके टिकट को में भी आप जा सकते हैं। प्रीमियम तत्काल भी लेंगे तो भी आपका रिम्बर्स होगा, सुविधा ट्रेन से भी जाएंगे तो भी आप ltc के लिए इंटाइटल हैं। जो भी गवर्नमेंट सर्वेंट एयर के लिए इंटाइटल है, एरोप्लेन से जाने के लिए इंटाइटल है, तो सिर्फ उनको एयर इंडिया से ही जाना है। ऐसा नहीं कि कोई भी प्राइवेट प्लेन से वो चले गए तो ltc के लिए उनका वो इंटाइटल नहीं होंगे, उनका जो बिल है वो रिम्बर्स नहीं होगा, सिर्फ एयर इंडिया से ही जाना है उनको।
जो गवर्नमेंट सर्वेंट एरोप्लेन से जाने के लिए इंटाइटल नहीं है, वो किसी भी प्लेन से कहीं जा सकते हैं, उनको इंटाइटल क्लास का क्लेम मिल जाएगा। जैसे आपको मान लीजिए जाना है दिल्ली टू चेन्नई जाना है, आपका जो, आप जो है इंटाइटल है सेकेंड एसी के लिए, तो लेकिन आप अगर प्लेन से जाते हैं तो जो सेकेंड एसी का जो फेयर होगा, जो किराया होगा, वो आपको मिल जाएगा। और यहाँ पर आपको एयर इंडिया से जाना ज़रूरी नहीं है, आप किसी भी प्लेन से चले जाइए, आपको सेकेंड एसी ट्रेन का ही किराया मिलने वाला है। लेकिन जो एयर के लिए इंटाइटल है उनको एयर इंडिया से ही टिकट लेना है। धन्यवाद दोस्तों, मैं कोशिश किया कि जो भी ltc से संबंधित जितने भी रूल हैं, जो समझना चाहिए, जो जानना चाहिए, वो मैंने आपको सारा बता दिया है। फिर भी अगर कोई कन्फ्यूजन आपको हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि आपको सारे, आपके सारे सवालों का जवाब दूं। मैं ये सारे सोशल मीडिया पर भी उपलब्ध हूं, आप वहां भी मुझे फॉलो कर सकते हैं और वहां भी आप हमसे कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। धन्यवाद दोस्तों, बाय बाय।